हेलो दोस्तों, नमस्कार। एक बार फिर से आपका बहुत बहुत स्वागत है हमारे इस चैनल में। दोस्तों, आपकी हर मनोकामना पूरी हो इसलिए आप कमेंट में ओम नमः शिवाय या फिर जय माता दी ज़रूर लिखिएगा, जिससे कि आपके भगवान हर मनोकामना पूरी करें। दोस्तों, अगर आप प्रेग्नेंट हैं और प्रेगनेंसी के टाइम पर आप भी बहुत ज़्यादा एक्साइटमेंट होती होंगी, आपको भी उत्सुकता ज़रूर होती होगी ये जानने की कि आने वाला हमारा बेबी क्या है, बेबी गर्ल या फिर बॉय। तो आपको घबराने की ज़रूरत नहीं है, आप इस वीडियो को पूरा ज़रूर देखिएगा, क्योंकि आज की वीडियो में मैं काफ़ी सारी महिलाओं का एक्सपीरियंस इस वीडियो में शेयर करूंगी। साथ ही लोग क्या मानते हैं, जो लक्षण सही होते हैं बेबी बॉय होने के टाइम पर, जो ज़्यादातर लोग सही मानते हैं, वो इस वीडियो में चर्चा होगी, उन्हीं लक्षणों के बारे में चर्चा होगी, जिससे कि दोस्तों आपके सारे डाउट क्लियर हो जाएं, आपको सही जानकारी मिले और आप भी अपनी उत्सुकता को थोड़ा सा कम कर सकें। वीडियो को आप पूरा देखिएगा तभी आपको समझ में आएगा, ठीक है। उससे पहले आपको महत्वपूर्ण जानकारी ज़रूर देना चाहूँगी गाइस। वीडियो बनाने का मतलब लड़का लड़की में भेदभाव करना नहीं है, मतलब जेंडर सिलेक्शन को बढ़ावा देना बिल्कुल भी नहीं है, ठीक है। इस बात का आप हमेशा ध्यान रखें। सिर्फ अनुमान के तौर पर इस वीडियो को देखिएगा और इस वीडियो को सीरियसली बिल्कुल ना लें। चलिए आज की वीडियो शुरू करते हैं, जान लेते हैं पहले लक्षण के बारे में। दोस्तों, जब हमारी प्रेगनेंसी कंफर्म होती है तो हमारी बॉडी में काफ़ी सारे चेंजेस दिखते हैं, काफ़ी सारे परिवर्तन दिखते हैं। अगर उन परिवर्तन में से आपके बहुत ज़्यादा अनचाहे बाल आ रहे हैं, ये जो चीज़ है आपको सेकेंड ट्राइमेस्टर में ज़्यादा देखने को मिलती है, क्योंकि फर्स्ट ट्राइमेस्टर मतलब पहली तिमाही में हमें कुछ ज़्यादा पता नहीं चलता है। जैसे ही हमारी दूसरी तिमाही स्टार्ट होती है गाइस, तो हमें काफ़ी सारे चेंजेस दिखने स्टार्ट हो जाते हैं, क्योंकि गर्भ में पल रहा बच्चा जो होता है उसका विकास होने लगता है, वो अच्छे से विकसित होना स्टार्ट हो जाता है, जिससे कि हमारी बॉडी बहुत सारे चेंजेस देती है। दोस्तों, अगर आपके प्रेगनेंसी के टाइम पर अनचाहे बाल बहुत ज़्यादा आ रहे हैं, आपकी हल्की सी मूछें या फिर दाढ़ी हल्की हल्की से बाल उगने लगे हैं, तो ऐसे में दोस्तों माना जाता है कि ये लड़का होने पर ऐसी चीज़ें ज़्यादा देखने को मिलती हैं। जैसे कि आपके बाजू में भी आपको बाल देखने को मिल सकते हैं, आपका चेहरा है बहुत ज़्यादा डार्क हो सकता है, आपका चेहरा काला हो सकता है, बहुत सारे पिंपल भी आ सकते हैं और हल्की मूछें दाढ़ी भी आ सकती हैं। आइए जान लेते हैं सेकंड जो सिम्टम है वो क्या है। दोस्तों, अगर आप प्रेग्नेंट हैं और प्रेगनेंसी के टाइम पर दोस्तों अगर आप भगवान को देखती हैं, जी हाँ दोस्तों, अगर आप कृष्ण भगवान को देखती हैं या फिर हनुमान जी को देखती हैं या फिर आप शिव जी को देखती हैं तो ये बहुत ही शुभ संकेत होता है। खास करके अगर गर्भवती महिलाएं भगवान को देखती हैं तो ये साक्षात्कार पुत्र प्राप्ति का संकेत होता है। वहीं अगर आप जैसे कि वैष्णो माता को देखती हैं, माता रानी को देखती हैं प्रेगनेंसी के दौरान, तो दोस्तों ये बहुत ही शुभ संकेत होता है, क्योंकि ऐसे सपने हर किसी गर्भवती स्त्री को नहीं आते हैं। वो बहुत ही लकी गर्भवती महिलाएं होती हैं जिनको ये सपने आते हैं। अगर आप माता रानी को देखती हैं तो ये साक्षात्कार एक कन्या का रूप होता है, मतलब आपको आने वाले समय में कन्या की प्राप्ति होने का संकेत मिल जाता है। वहीं अगर आप भगवान को देखती हैं, शिव जी को देखती हैं, तो ये पुत्र होने के संकेत होते हैं। आइए जान लेते हैं नेक्स्ट सिम्टम के बारे में। दोस्तों, अगर आप प्रेग्नेंट हैं और प्रेगनेंसी के टाइम पर आपका मूड बहुत ज़्यादा चेंज होता है, जी हाँ दोस्तों, आपने बिल्कुल सही सुना है। अगर आपका गर्भावस्था के दौरान मूड बहुत ज़्यादा चेंज होता है, आपको पल पल पे गुस्सा आ जाता है, पल पल पे रोना आ जाता है, कहीं कुछ खाने का मन करता है तो कहीं कुछ खाने का मन करता है, तो ऐसे में लोग मानते हैं ये लड़का होने पर ये जो स्थिति है वो ज़्यादा देखने को मिलती है। मतलब Baby Boy होने के टाइम पर हमें ऐसी चीज़ें ज़्यादा देखने को मिलती हैं, हमारा मूड बहुत ज़्यादा चेंज होता है। तो अगर आप में ये सब लक्षण थोड़े से भी मिल रहे हैं तो आप सिर्फ अनुमान लगा सकती हैं और हमें कमेंट में आप ज़रूर शेयर कीजिएगा कि आप में कौन-कौन से लक्षण मैच कर रहे हैं। तो दोस्तों ये थे कुछ लक्षण जिससे आप सिर्फ अनुमान ही लगा सकते हैं, लेकिन दोस्तों इन लक्षणों को देखकर आपको कभी भी हंड्रेड परसेंट श्योर नहीं होना चाहिए। वो इसलिए क्योंकि इसका कोई भी साइंटिफिकली प्रूफ नहीं होता है, मतलब इन लक्षणों का कोई भी वैज्ञानिक प्रूफ नहीं होता है, ना ही लड़का लड़की से कनेक्शन होता है विज्ञान की माने तो। इसलिए अगर आप प्रेग्नेंट हैं तो सिर्फ अनुमान लगा सकती हैं, लेकिन हंड्रेड परसेंट नहीं, क्योंकि ये लक्षण हंड्रेड परसेंट वर्क नहीं करते हैं। तो दोस्तों आशा करते हैं आप लोग समझ गए होंगे। वीडियो पसंद आया हो तो दोस्तों वीडियो को लाइक और चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लें, ठीक है।